हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके YouTube channel mechanic diesel engine में। आज हम अपने ट्रेड से संबंधित हैंड टूल से संबंधित कुछ MCQ हल करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। पहला क्वेश्चन है, divider का बिंदु बनाने के लिए किसका प्रयोग करना चाहिए? तो divider का बिंदु बनाने के लिए किसका प्रयोग करना चाहिए? ऑयल स्टोन का। किसका प्रयोग करेंगे? Oil stone. Next question है, srface guage द्वारा निम्न कार्य नहीं किया जा सकता। तो srface guage द्वारा कौन सा कार्य नहीं किया जा सकता? तो इसमें किसी कार्य खंड को खराद मशीन पर दृढ़ता से पकड़ना, क्योंकि पकड़ने का कार्य srface guage द्वारा नहीं किया जाता। ये आप किसी किनारे की समांतर रेखाएं खींचेंगे, किसी कार्यखंड को चार जबड़ा चक्कर में केंद्र स्थापित करना, किसी सतह के समांतर रेखाएं खींचना, ये कार्य आप srface guage द्वारा कर सकते हैं, जबकि किसी कार्यखंड को खराद मशीन पर दृढ़ता से पकड़ने का कार्य नहीं कर सकते। अगला क्वेश्चन है, वह चिन्ह माध्यम कौन सा है जो सूखने में अधिक समय लेता है तथा स्पष्ट रेखा बनाता है? यानी वह मार्किंग मीडिया पूछ रहा है इसमें, तो कौन सा है मार्किंग मीडिया जो सूखने में अधिक समय लेगा और उत्तम स्पष्ट रेखा बनाएगा? तो यह है prussion blue. कौन सा है? Prussian blue. Next question है, कार्यखंड के चिन्हन के लिए साक्षी निशानों को पंचिंग करने में निम्नलिखित में से पंच का उपयोग किया जाता है। मतलब कौन से पंच का प्रयोग करेंगे आप इसमें? तो इसमें आप करेंगे प्रिक पंच का। किसका? प्रिक पंच का। मृदु धातुओं पर चिन्हन करने में पंचिंग के लिए इस पंच का प्रयोग किया जाता है। तो किस पंच का प्रयोग किया जाता है? डॉट पंच। किसका? डॉट पंच का। धातु कट कार्यखंड में ड्रिल करने से प्रो ड्रिल के पॉइंट को अच्छी तरह सिटिंग प्रदान करने के लिए किस पंच का प्रयोग किया जाता है? ड्रिल करने से पहले आप किस पंच का प्रयोग करते हैं? सेंटर पंच का। किसका? Centre punch. Next question है, कार्यखंड पर वर्ताकार चाप के चिन्हन के लिए divider की टांगों को सही सेट सेटिंग प्रदान करने के लिए किस पंच का चिन्हन किया जाता है? किसका किया जाता है? तो ये किया जाता है प्रिक पंच का। किसका? Prick punch. नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्किंग के लिए ऊर्ध्वाधर तल वर्टिकल सरफेस के जॉब को सहारा देने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? Srface plate. किसका? Srface plate का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गत्ता, चमड़ा, गैस्केट, सिर, मुलायम धातुओं को सुराख होल करने में किस पंच का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर होगा होलो पंच। क्या? Hollow punch. नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉम्बिनेशन सेट के किस भाग द्वारा 90 और 45 डिग्री के कोणों की मार्किंग तथा निरीक्षण किया जाता है? तो किस भाग द्वारा किया जाता है? ये वर्ग शीर्ष यानी स्क्वायर हेड। तो कॉम्बिनेशन का स्क्वायर हेड है उसके द्वारा आप 90 तथा 45 डिग्री के कोणों की मार्किंग तथा निरीक्षण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉम्बिनेशन सेट के किस भाग द्वारा एक डिग्री की परिशुद्धता में कोणों का चिन्हन तथा निरीक्षण किया जाता है? तो किससे किया जाएगा? तो किया जाएगा चांदा शीर्ष यानी प्रोटेक्टर हेड से। किससे? चांदा शीर्ष या प्रोटेक्टर हेड।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य कार्यों के लिए बेंच वाइस को कार्यशाला के फर्श से कितनी ऊंचाई पर रखना चाहिए? तो सामान्य कार्यों के लिए फर्श से कितनी ऊंचाई पर रखना चाहिए? 106 सेंटीमीटर। कितने? 106 सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन है, इस वॉइस का उपयोग हल्के कार्यों में किया जाता है। किस वॉइस का? हैंड वॉइस का, हस्त वॉइस का। सी क्लैम्प का फ्रेम निम्नलिखित में से किस पदार्थ का बना होता है? किसका बना होता है? ढलवा इस्पात का। किसका? ढलवा इस्पात का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में सी क्लैम्प के झोलन पैड कौन सा है? तो इसमें से झोलन पैड कौन सा है? तो इसमें जो बी पार्ट है वो झोलन पैड है। कौन सा है? बी, झोलन पैड बी पार्ट है। नेक्स्ट है, इस वॉइस का अधिकतर प्रयोग ब्लैक स्मिथी तथा बॉयलर शॉप में किया जाता है। किस शॉप का किया, किस वॉइस का किया जाता है? तो किया जाता है लेग वॉइस का। किसका? लेग वॉइस। लेग वॉइस का प्रयोग अधिकतर ब्लैक स्मिथी और बॉयलर शॉप में किया जाता है। निम्न इनमें से निश्चित टॉर्क वेग के लिए सहायक है क्या है? तो यह है टॉर्क रेंच। निश्चित टॉर्क वे-, वेग के लिए क्या सहायक है? Torque wrench. नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा एक लुब्रिकेशन के लिए प्रयोग होता है? तो क्या होता है? ग्रीस गन। ये इसके अंदर थोड़ा मिसप्रिंट है, ग्रीस गम, ये है ग्रीस गन। ग्रीस गन आपको लुब्रिकेशन के लिए आप प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वारपेज के लिए सिलेंडर हेड की सतह को चेक करने के लिए किन टूल का प्रयोग किया जाता है? तो किस टूल का प्रयोग किया जाता है? स्ट्रेट एज, स्ट्रेट गेज का आप प्रयोग करेंगे, स्ट्रेट गेज का प्रयोग करेंगे। बोल्टों तथा नटों को रिमूव करने के लिए ज़्यादा पकड़ के लिए कौन सा टूल उपयोग किया जाता है? तो कौन सा किया जाता है? रिंग बॉक्स स्पैनर। ये स्कैनर नहीं है, ये भी स्पैनर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिलेंडर ब्लॉक्स के गुलमेक रिमूव करने के लिए इस पर लगने के लिए किस टूल का उपयोग किया जाएगा? किस टूल का प्रयोग किया जाएगा? गुलमेक रेंच का, गुलमेक रेंच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हथौड़े को दस्ते के सिरे से पकड़ने का उद्देश्य क्या है? यानी हथौड़े के जो हैंडल है उससे आप किनारे से पकड़ने का क्या उद्देश्य है? तो अधिक लिवरेज, अधिकतम लिवरेज के लिए, अधिकतम लिवरेज के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीस डिग्री पॉइंट पंच का प्रयोग किस लिए किया जाता है? यानी तीस डिग्री पॉइंट अगर है पंच का तो किस लिए प्रयोग किया जाता है? तो ये प्रयोग किया जाता है विभाजक बिंदुओं का पता करने के लिए, विभाजक बिंदुओं का पता करने के लिए, विभाजक बिंदुओं का पता करने के लिए। की वेज काटने के लिए कौन सी छेनी प्रयोग की जाती है? की वेज काटने के लिए आप कौन सी छेनी प्रयोग करेंगे? तो करेंगे आप cross cut chisel, cross cut छेनी। कौन सी छेनी प्रयोग करेंगे? Cross cut छेनी। दोहरे सिरे के स्पैनर साइज चयन करने के लिए निम्न में से कौन सा सही है? तो आप अगर आप दो, दोनों डबल हैंडेड स्पैनर यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए चैन के लिए आप क्या करेंगे? अक्रॉस द जो, क्या चैन के लिए क्या देखेंगे? तो अक्रॉस द जो।
अगला क्वेश्चन है, इंसुलेशन द्वारा लगे ब्लेड वाले हल्के ड्यूटी के स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? तो इंसुलेशन जिस पे चढ़ा है कौन ज़्यादातर प्रयोग करता है? तो ये किया जाता है इलेक्ट्रीशियन द्वारा। किसके द्वारा? इलेक्ट्रीशियन के द्वारा। कवर्ड सरफेसों को स्क्रैप करने के लिए निम्न में से कौन सा स्क्रैपर सबसे उपयुक्त है? यानी कवर्ड सरफेस को स्क्रैप करने के लिए निम्न में से कौन सा स्क्रैपर सही है? तो ये कौन सा है? Half round, half round scraper. Next question है, निम्न रेंचों में से किस रेंच का प्रयोग फास्टनर्स को भी निर्दिष्ट सीमा तक कसने के लिए किया जाता है? तो किसके लिए किया जाता है? Torque wrench. क्या है इसका answer? Torque wrench. Next question है, यह स्पैनर का नाम बताइए जो आपको चित्र में दिखाई दे रखी है, तो ये कौन सी है? Single headed open spanner, single headed open spanner है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिनिशिंग साइज के पास लाने के लिए जो फाइल उपयुक्त की जाती है कहलाती है। तो फिनिशिंग के लिए आप कौन सी फाइल यूज करेंगे? डेड स्मूथ। कौन सी? Dead smooth. Scriber बने होते हैं, scriber किस धातु का बना है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, scriber किस धातु का बना है? High carbon steel. किसका? हाई कार्बन स्टील का। अगले है हैमर को पहचानिए। चित्र में जो है आप हैमर को पहचानना है, तो कौन सा हैमर है? Plastic hammer. कौन सा हैमर है? Plastic hammer. नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीजल को पहचानिए। चित्र में जो आपको चीजल दिखा रही है उसको पहचानिए, तो ये है, यह है diamond point chisel, diamond chisel यानी छेनी। अगला क्वेश्चन है, स्पैनर को पहचानिए। तो इस स्पैनर में आप देखेंगे एक तरफ रिंग है और एक तरफ ओपन एंड स्पैनर है, तो ये क्या है? Ring and open end spanner. और इसका दूसरा नाम है कॉम्बिनेशन स्पैनर। क्या नाम है इसका? Combination spanner. नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्क्रू ड्राइवर का प्रकार पहचानिए। यानी आपको जो स्क्रू ड्राइवर दिखाई दे रहा है चित्र में इसको पहचानिए। इसके आगे इसका जो दिखाई दे रहा है तो ये स्टार टाइप है, तो इसको क्या कहते हैं आप? फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर, फिलिप्स पेचकस। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cleaning टूल को पहचानिए। जो आपको चित्र में दिख रहा है cleaning टूल, इसको पहचानिए। तो क्या है? Wire brush. क्या है? आपको क्या दिखाई दे रहा है? Wire brush, wire brush. Next question है, न्यूमेटिक सिस्टम में एयर सर्विस यूनिट का क्या कार्य है? न्यूमेटिक सिस्टम में एयर, एयर सर्विस यूनिट का क्या कार्य है? ये है हवा के दबाव को विनियमित और लुब्रिकेंट करना। हवा के दबाव को विनियमित और लुब्रिकेंट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोलिक सिस्टम में नॉन रिटर्न वाल्व का क्या कार्य है? तो इसमें भी ऑप्शन डी, द्रव के प्रवाह को केवल एक दिशा में अनुमति देना, सिर्फ वापसी नहीं आने देगा, सिर्फ एक दिशा में ही अनुमति देगा। तो इसका आंसर है डी, द्रव के प्रवाह को केवल एक दिशा में अनुमति देना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वाल्व मास्टर सिलेंडर में प्रयोग होता है? तो मास्टर सिलेंडर में कौन सा वाल्व प्रयोग होता है? Non return valve, non return valve. अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोलिक जैक के साथ भार उठाने से पहले किस वाल्व को बंद करना, बंद रखना?
कौन से वाल्व को बंद रखेंगे आप? शट ऑफ वॉल को। कौन से को? Shut off valve. Next question है, सिंपल हाइड्रोलिक जैक में कितने वाल होते हैं? तो कितने वाल होते हैं सिंपल हाइड्रोलिक जैक में? एक वाल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी भी हाइड्रोलिक सिस्टम में हाइड्रोलिक तेल का प्रारंभिक कार्य क्या है? प्रारंभिक कार्य क्या है? पावर का प्रेषण करना, पावर की सप्लाई आगे करना, पावर का प्रेषण करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब जैक की क्षमता से अधिक बार का दबाव बढ़ जाता है तो कौन सा वाल्व हाइड्रोलिक का बचाव करता है? तो कौन सा वाल्व बचाव करेगा? तो ये करेगा relief valve, relief valve, relief valve. Next question है, हाइड्रोलिक सिस्टम में प्रवाह को नियंत्रण कर वाल्व का क्या कार्य होता है? हाइड्रोलिक, किसी भी हाइड्रोलिक सिस्टम में प्रवाह नियंत्रण वाल्व का क्या कार्य होता है? ठीक है, इसका आंसर होगा फ्लूइड के प्रवाह को नियमित करना, फ्लूइड के प्रवाह को नियमित करना, ऑप्शन बी फ्लूइड के प्रवाह को नियमित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दर्शाए गए चित्र में फ्लाई व्हील के वर्म का मापन करने के लिए कौन से दो यंत्रों का प्रयोग किया जाता है? कौन से दो प्रयोग किया जाता है? सीधा किनारा और फिलर गेज। आप इसमें देख सकते हैं चित्र में जो हाथ में पकड़े हुए जो टूल है वो फिलर गेज है और उसके ऊपर एक सीधा किनारा कोई रखा हुआ है। ठीक है, तो इसका आंसर रहेगा सीधा किनारा और फिलर गेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातु कामगार की पेंसिल कहा जाता है, तो किसे कहा जाता है? scriber को धातु कामगार की पेंसिल कहा जाता है। बॉल पिन हैमर का कौन सा हिस्सा अधिक कठोर होता है? तो कौन सा होता है? फेस। इसमें जो आपको फ्रेम दिखाई दे रहा है ये नहीं है, इसमें क्या आएगा? फेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंजी मार्क काटने के लिए कौन सी चीज़ प्रयोग की जाती है? तो कौन सी चीजल प्रयोग की जाती है? Cross cut chisel. Next question है, सेंटर पंच का बिंदु कोण कितना होता है? तो सेंटर पंच का बिंदु कोण कितना है? तो ये होता है नब्बे डिग्री। कितना होता है? नब्बे डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिलेंडर के हेड बोल्ट कसने के लिए हमें किसका प्रयोग करना चाहिए? तो किसका प्रयोग करना चाहिए? टॉर्क रेंच का, क्योंकि ये अधिक बल से कसे जाते हैं। सॉलिड पंच का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉलिड पंच का उपयोग किया जाता है, तो सॉलिड पंच का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो ये किया जाता है लोहारी गिरी में, लोहारी लोहारगिरी में। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंगल प्लेट का माप डैश दिया जाता है, तो एंगल प्लेट का माप किसमें? लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू मोटाई में दिया जाता है। एंगल प्लेट का माप दिया जाता है लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू मोटाई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस तापमान वाली भट्टी का तापमान नापने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले उपकरण को डैश के रूप में पहचाना जाता है। तो किसके रूप में पहचाना जाता है? पायरोमीटर, पायरोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्रिल करने से पहले उपयोग किए जाने वाले पंच का प्रयोग, तो क्या है? केंद्र पंच यानी सेंटर पंच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सिलेंडर हेड बोल्ट को कसने के लिए हमें डैश का उपयोग करना चाहिए। किसका प्रयोग करना चाहिए? टॉर्क रेंच का। किसका? Torque wrench. आज का वीडियो अपना यही समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। Thanks for watching video.